Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. Yes, मैं फिर उपस्थित हूं आपके लिए हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग दो के अंतिम पाठ। यस बेटा, हमारी पाठ्य पुस्तक क्षितिज का आज अंतिम पाठ शुरू होने जा रहा है। अंतिम है लेकिन शुरू होने जा रहा है। पाठ का नाम क्या है? संस्कृति। लिखा है लेखक भदंत आनंद कौसल्यायन जी ने। आज इस पाठ में हम देखेंगे सबसे पहले लेखक का परिचय, जानेंगे उनके बारे में, किस तरह के रचनाकार थे वे, किस तरह से उनको प्रसिद्धि प्राप्त हुई, कौन-कौन सी उनकी उपलब्धियां हैं, क्या-क्या उनकी रचनाएं हैं। साथ ही साथ अब यहाँ पाठ का नाम सुनते ही आपके मस्तिष्क में कुछ तो आ रहा होगा, संस्कृति, कल्चर। क्या आ रहा है आपको? संस्कृति इस पाठ में क्या होगा? धर्म, जाति या हमारी जो परंपराएं हैं या जो रीति रिवाज हैं, क्या लगता है आपको? इसी को तो हम जानेंगे कि जो हम अभी तक सुनते आए हैं, जो हम अभी तक जानते आए हैं, क्या वही संस्कृति का अर्थ होता है या कुछ अलग ही मायने होते हैं? आइए सबसे पहले हम जीवन परिचय सुनिए और समझिए। आइए चलते हैं जीवन परिचय की ओर। लेखक भदंत आनंद कौसल्यायन जी को देखिए। सबसे पहले अनुभवी व्यक्ति, अनुभवी लेखक, प्रसिद्ध लेखक आप सबके सामने स्क्रीन पर। इनका जन्म सन 1905 में पंजाब के अंबाला जिले के सोहाना गांव में हुआ। इनके बचपन का नाम हरनाम दास था। इन्होंने लाहौर के नेशनल कॉलेज से बीए किया। ये बौद्ध भिक्षु थे और इन्होंने देश विदेश की काफी यात्राएं की तथा बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए अपना सारा जीवन समर्पित कर दिया। वे गांधी जी के साथ लंबे अरसे तक वर्धा में रहे। सन 1988 में इनका निधन हो गया। ठीक है, जन्म कब हुआ? सन 1905 में। मृत्यु कब हुई? सन 1988 में। ओके, बौद्ध भिक्षु थे, अर्थात बौद्ध धर्म को मानने वाले अनुयायी, बौद्ध धर्म को मानने वाले। ठीक है, और क्या है इनके बारे में आइए जानते हैं। प्रमुख कार्य, पुस्तक, कौन कौन सी पुस्तकों की रचना की इन्होंने? भिक्षु के पत्र। भिक्षु का अर्थ समझ में आया? नाइन्थ क्लास में भी आपने एक चैप्टर था लहासा की ओर, राहुल सांकृत्यायन जी द्वारा, है ना, उसमें भिक्षु अर्थ आया था। और भिक्षु का अर्थ बच्चे कहने लगते हैं, या आप भी मत कंफ्यूज हो जाइएगा कि भिखारी, नो, भिक्षु का अर्थ है बौद्ध धर्म को मानने वाले धर्मगुरु या बौद्ध धर्म को मानने वाले अनुयायी। ठीक है, जो भूल ना सका, कहानियां हैं उनकी, पुस्तकें हैं। आह ऐसी दरिद्रता, बहानेबाजी, यदि बाबा ना होते, रेल का टिकट, कहाँ क्या देखा, ये उनकी पुस्तकों के नाम हैं। जान लिया आपने लेखक के बारे में? आइए जानते हैं और चलते हैं पाठ के बारे में कि आज हम संस्कृति पाठ में क्या पढ़ने वाले हैं, क्या जानने वाले हैं। यस, चित्र देखिए, क्या लग रहा है आपको? मैडम ये तो इतिहास का चित्र लग रहा है। क्या आज हम इतिहास पढ़ने वाले हैं, हिस्ट्री पढ़ने वाले हैं? सही समझे हैं बेटा आप, बिल्कुल। आज हम हिंदी में इतिहास पढ़ने वाले हैं और इतिहास के माध्यम से, इतिहास की सहायता से हम जानेंगे हमारी भारतीय संस्कृति के बारे में। और जो अधिक, अब पहले तो आप यहाँ देखिए कि क्या हो रहा है। आदि मानव है, है ना, आग जल रही है, कोई लकड़ी ला रहा है, कोई कुछ, यहाँ बहुत सारे कार्य किए जा रहे हैं व्यक्तियों के द्वारा या आदि मानव के द्वारा, अर्ली मैन, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम जानेंगे, सबसे अच्छी बात सुन लीजिए यहाँ पर कि जो शब्द हमने बहुत सुने हैं, कौन-कौन से शब्द? संस्कृति, और एक और शब्द हमने कौन सा सुना है? सभ्यता। कई बार सुने हैं, आप लोगों ने भी सुने होंगे बिल्कुल, क्योंकि अब आप भी 10th में आ गए हैं। लेकिन अभी तक लेखक के अनुसार, लेखक ने कहा है कि ये शब्द हमने सुने तो कई बार हैं, लेकिन अभी तक इनका अर्थ नहीं जान पाए हैं, हम सही अर्थ नहीं जान पाए हैं। हमें क्या लगता है संस्कृति का अर्थ क्या है? कल्चर। कल्चर अर्थात जो रीति रिवाज, जो परंपराएं, जो रिचुअल्स हैं, उनको हमने संस्कृति में रख दिया। अब सभ्यता क्या मानते हैं हम? सभ्यता अर्थात ऐसा व्यक्ति या ऐसा मानव जो अपने विचार में विनम्रता लाए या सभी के साथ हिल मिलकर रहे, सभ्य व्यक्ति कहलाता है। तो क्या लेखक ने भी संस्कृति और सभ्यता को यही माना है, या लेखक भदंत आनंद कौसल्यायन जी के अनुसार संस्कृति और सभ्यता अलग है या एक ही शब्द है? बहुत कुछ जानने को मिलेगा आपको इस पाठ में, तो कहीं यहां वहां ध्यान मत लगाइएगा, ध्यान केंद्रित करके यहीं रहिएगा, है ना। और आप ध्यान से देखिएगा बेटा कि जो अब तक हम सुनते आ रहे थे वो आज कैसे आपके मस्तिष्क में एक नई जगह और एक नई पहचान बनाता है। संस्कृति और सभ्यता, सुनिएगा। लेखक सभ्यता और संस्कृति शब्दों को समझाने के क्रम में बता रहे हैं कि ये दोनों ऐसे शब्द हैं जो सर्वाधिक प्रयोग तो किए जाते हैं, किंतु समझे कम पाते हैं या समझ में कम आते हैं। इनके साथ कुछ एक विशेषण लगा देने से इन्हें समझना और भी कठिन हो जाता है। कभी-कभी दोनों को एक ही समझ लिया जाता है तो कभी अलग। आखिर वे दोनों एक हैं या अलग-अलग? यहां आपको क्या दिखाई दे रहा है?
सुई धागा जैसा कुछ दिखाई दे रहा है? कहीं सुई टूटी हुई तो नजर नहीं आ रही है आपको? अच्छा अच्छा, ओके, सिलते हुए नजर आ रहा है। तो ये भी एक क्या था, सुई धागा। क्या हम मतलब जैसा हमें दिखाई देता है वैसे ही शुरू से ही सुई धागा होगा, या आग का जो हमने चित्र देखा था वो शुरू से ही आग होगी? आग पर रोटियां सेक कर हम खाते आ रहे हैं बिल्कुल आदिम युग से, नहीं ना? किसी ना किसी ने तो आविष्कार किया होगा, सुई धागे का आविष्कार किया होगा, आग की खोज की होगी, है ना? बहुत सारे आविष्कार किए गए हैं मानव के द्वारा। उन्हीं आविष्कारों को संस्कृति या सभ्यता किसका नाम दिया है, वही तो आज हम जानने वाले हैं। तो अब ये आप बताइए कि ये दोनों शब्द एक हैं या अलग? लेखक क्या कहते हैं कि लेखक अपने ढंग से समझाने का प्रयास करते हैं। सर्वप्रथम वह आग के आविष्कर्ता की बात कहकर व्यक्ति विशेष की योग्यता, प्रवृत्ति या प्रेरणा को व्यक्ति विशेष की संस्कृति कहता है। सुनिए, संस्कृति उसने किसको कहा है, लेखक ने किसको कहा है बेटा संस्कृति? जो आविष्कार किए, जिसने इन्वेंशन किए, उसको उन्होंने संस्कृति मान लिया है, ठीक है। जिसके बल पर आविष्कार किया गया वो संस्कृति है। इसी प्रकार से वह सुई धागे का भी उदाहरण देता है। सुई धागे का भी उदाहरण उन्होंने दिया कि जब भी सुई, जब भी जिस भी व्यक्ति ने प्रथम बार उस लोहे के एक इस तरह का कोई छड़ टाइप थी, उसमें होल किया, छेद किया और धागा डाला और उससे कपड़े सिलने की कोशिश की, तो वो आविष्कार हुआ प्रथम बार जब किया, तो उसको उन्होंने संस्कृति की श्रेणी में रखा है, ठीक है। आगे चलना है। लेखक सभ्यता और संस्कृति के अंतर को समझाते हुए सुई धागे और आग के आविष्कार से जुड़ी प्रारंभिक प्रयत्नशीलता और बाद में हुई उन्नति के उदाहरण भी देते हैं। साथ ही साथ लोहे के टुकड़ों को घिसकर छेद बना और धागा पिरोकर दो अलग-अलग टुकड़ों को सिलकर जोड़ने की सोच ही संस्कृति है। लेखक के अनुसार कोई नया आविष्कार या नया कार्य होना जो मानव के हित में हो, जो मानव के लिए उपयोगी हो, उसको उन्होंने संस्कृति की श्रेणी में रखा है। समझ में आया? जबकि अब तक हमको क्या लगता था कि ऐसी परंपराएं या रीति रिवाज जो सदियों से चले आ रहे हैं वे संस्कृति हैं, जबकि लेखक ने क्या माना, जो कुछ नया आविष्कार है वो संस्कृति है, ठीक है। अब कैसे हम उसको उस लिंक से जोड़ेंगे वो भी आप ध्यान से सुनिएगा। इन खोजों को आधार बनाकर आगे जो इन क्षेत्रों में विकास हुआ वह सभ्यता है। लेखक के अनुसार संस्कृति क्या है? जो नया नया आविष्कार किया, जो नई नई आविष्कार करके समाज के हित में जो कार्य हुए वो संस्कृति है। और इन खोजों को आधार बनाकर जो इन क्षेत्रों में विकास हुआ, जैसे सबसे पहले सुई धागे का किसी ने एक घिसकर उसमें छेद किया और कपड़ा सिलने लगे। अब कपड़ा सिलने के बाद सिर्फ कपड़ा उतना ही तो सीमित नहीं रहा कि दो टुकड़ों को जोड़ दिया, नए नए परिधानों का विकास हुआ और सिलने से क्या नहीं हुआ। आप आज देख सकते हैं कि पूरा जो बाजार है वो कपड़ों से भरा हुआ है और हर एक को, है ना, हम सबको अपने तन को ढकने के लिए वस्त्रों की आवश्यकता होती है और जो प्रथम बार किसी ने आविष्कार किया होगा आज वो कितना फलीभूत हो रहा है। तो वो उन्होंने सभ्यता कही कि जो आविष्कार हुआ वो संस्कृति है और आविष्कार को आधार मानकर जो विकास हुआ वो सभ्यता है। इतना समझ आया बच्चों? आगे चलते हैं। एक सुसंस्कृत व्यक्ति की पहचान उसकी योग्यता, प्रवृत्ति और प्रेरणा के रूप से होती है। सुन लीजिए, एक सुसंस्कृत व्यक्ति की पहचान उसकी किससे होती है? योग्यता, प्रवृत्ति और प्रेरणा के रूप से होती है। अब यहां पर एक मैं अपनी बात आपके सामने रखना चाहूंगी। सुसंस्कृत शब्द आया जब मैं क्लास ट्वेल्थ पास करके अपने घर आने वाली थी हॉस्टल से, ठीक है, तो जब आ, नहीं हम अपनी डायरी में अपने टीचर से आ, लिखवाते हैं कि सर प्लीज, मैडम प्लीज कुछ लिखिए, तो मेरे एक टीचर थे, सोशल साइंस के टीचर थे, श्रीवास्तव सर, ठीक है, ट्वेल्थ की बात कर रही हूँ, बहुत पुरानी बात है। तो उन्होंने सिर्फ लिखा कि, उन्होंने उस समय की बात बता रही हूँ, उन्होंने लिखा कि एक सुसंस्कृत, ये जो शब्द आया उससे मुझे ये याद आया, ठीक है, कि एक सुसंस्कृत लड़की के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। अब मैंने देखा, मैंने कहा सर बस इतना ही और लिखिए ना। बच्ची थी ना, उसके मायने नहीं पता थे कि उन्होंने उस छोटी सी बात में कितनी बड़ी बात कही थी। उन्होंने लिखा है एक सुसंस्कृत लड़की के उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं, और मुझ बच्ची को, मुझ बालिका को क्या नजर आ रहा है कि सिर्फ एक लाइन में ही सर ने लिखा, सर को और लिखना चाहिए था। बोले बेटा अभी आप नहीं समझोगे, जब बड़े होगे ना तब समझ में आएगा कि इसके अर्थ कितने बड़े हैं। तो यस, मुझे आज भी वो याद आती है, आज भी वो डायरी मेरे पास है। जब कभी भी मैं उन शब्दों को पढ़ती हूँ मुझे इतनी खुशी होती है बेटा, इतनी प्रसन्नता होती है कि धन्य थे वे शिक्षक, आज भी हैं, धन्य थे वे शिक्षक जिनके पद चिन्हों पर, जिनके बताए गए मार्ग पर हम चलकर यहां तक पहुंचे, आप तक पहुंचे, है ना। धन्य है वो शिक्षा जो व्यक्ति को कहां से कहां ले जाती है। तो इस प्रकार से हमें हर एक कार्य को, अपने गुरुजनों की बात को, टीचर्स की बात को, पेरेंट्स की बात को बहुत ध्यान से सुनना चाहिए और उस पर अमल करते जाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आ, लेखक ने क्या माना है कि एक सुसंस्कृत व्यक्ति की पहचान उसकी योग्यता, प्रवृत्ति और प्रेरणा के रूप से होती है। अपनी बुद्धि अथवा विवेक के आधार पर नए निश्चित तथ्य को खोज आगामी पीढ़ी को सौंपने वाला संस्कृत होता है। फिर से मैं बोल देती हूँ, अच्छे से सुनिएगा कि संस्कृत कौन होता है, सभ्य कौन होता है। अपनी बुद्धि अथवा विवेक के आधार पर नए निश्चित तथ्य को खोज, कोई नई जानकारी की, कोई खोज किया, किसी तथ्य को, किसी फैक्ट को की इन्वेंशन किया, ठीक है, या डिस्कवरी की, आगामी पीढ़ी को सौंपने वाला संस्कृत होता है। जैसे कि किसी ने ये सुई में धागा पिरोया, फिर उसको कोई आया कि अच्छा इसको दो टुकड़ों को जोड़कर सिर्फ ऐसे पहन के हम वस्त्र बना सकते हैं। आदि मानव के वस्त्र देखे होंगे आपने, पहले तो वो सिर्फ जानवरों की छाल ही पहना करते थे, धीरे धीरे उन्होंने पहले पत्तों से अपने आप को ढकते थे, फिर जानवरों की छाल पहनने लगे, फिर धीरे धीरे कपड़े का आविष्कार हुआ, मशीन और सिलाई के आधार पर आज हम देखते हैं कि कितने सुंदर सुंदर परिधान हैं जिनका हम सभी प्रयोग उपयोग करते हैं, ठीक है। तो जो संस्कृत व्यक्ति होता है वो अपने द्वारा की गई खोजों को आगामी पीढ़ी को सौंपता जाता है। क्लियर है? जबकि उसी तथ्य को आधार बनाकर आगे बढ़ने वाला सभ्यता का विकास करने वाला होता है। अर्थात जो नई पीढ़ी है, जो किसी के द्वारा उनको सौंपा गया, तो नई पीढ़ी उन बातों को अपनाकर और आगे करेगी विकास, तो उसको कहेंगे सभ्य। ठीक है, किसी ने आविष्कार किया और आविष्कार को धीरे धीरे विकसित करते करते वो बहुत अच्छा हो गया, फिर उसको और अच्छे से बनाए रखना ही सभ्य कहलाता है। ओके, एक और बात बताती हूं कि आ, आपने सुना होगा कि पूत कपूत तो का धन संचय और पूत सपूत तो का धन संचय। इस बहुत बड़ा अब है एक पंक्ति, लेकिन मायने बहुत बड़े हैं। देखिए मैं बता देती हूँ, ध्यान से सुनिए कि पूत सपूत, सपूत को हम यहाँ पर स्टार के रूप में ले लेते हैं और कपूत को यहाँ शून्य के इस, इससे ले लेते हैं, ठीक है। यदि पूत सपूत होगा, सपूत मीन सुपुत्र, बुद्धि जिसके पास होगी, जो सही से काम करता है, जो अपने माता पिता की संपत्ति की रक्षा करते हुए उसको और आगे बढ़ाता है, सपूत, ठीक है। अब यहाँ कपूत, पूत कपूत, अब यहाँ पर कपूत आया कि माता पिता या पूर्वजों की संपत्ति को यूं ही नष्ट करते हुए हाथ पैर पर आ गए, मतलब उनके पास कुछ नहीं बचा। उनके पेरेंट्स ने, उनके पूर्वजों ने बहुत सारी संपत्ति उनको दी थी, बहुत सारी संपत्ति दी थी, परंतु धीरे धीरे बैठ बैठ कर खाकर हाथ पर हाथ रखकर खड़े बैठे रहे और उस संपत्ति को बिल्कुल नष्ट कर दिया। और यहाँ पर जो सपूत है वो उस संपत्ति की सुरक्षा करने के साथ साथ कई और भी विकास करते रहे, कई और भी कार्य करते रहे और उस संपत्ति में अपना योगदान दे देकर उस संपत्ति को और बड़ा कर लिया, ठीक है। यहाँ पर बात यह करना है कि क्यों कहा है कि पूत सपूत तो का धन संचय और पूत कपूत तो का धन संचय। अर्थात जो सपूत होते हैं, जो सही होते हैं, जो सुपुत्र होते हैं, यदि उन वो अपनी बुद्धि से, अपने मस्तिष्क से, अपने ज्ञान से, अपने विवेक से कार्य करेंगे तो इतनी सी चीज को भी बहुत अच्छे से वो सुरक्षित रखते हुए अपना नाम, अपने पूर्वजों का नाम युगों युगों तक विख्यात कर देंगे। यदि पूत सपूत है तो धन संचय अर्थात धन एकत्रित करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो स्वयं इतना काबिल है, सपूत है ना, वो अपनी मेहनत से अपने बलबूते पर ऐसा नाम खड़ा कर देगा, ऐसा मुकाम खड़ा कर देगा कि उनके पूर्वजों को भी उस पर गर्व होगा। तो पूत सपूत तो का धन संचय, पूत यदि सपूत है तब भी धन संचय अर्थात धन एकत्रित करने की आवश्यकता नहीं है, और यदि पूत कपूत है तब भी का धन संचय। पूत सपूत तो का धन संचय, पूत कपूत तो का धन संचय। ना तो सपूत यदि कोई है तब भी उसके लिए चिंता करने की जरूरत नहीं है कि हम अपने बच्चे को ये करके रखें वो करके रखें, वो खुद इतना बुद्धिमान है, इतना अच्छा सपूत है कि उसे पता है कि यदि मैं हाथ पर हाथ रखकर खड़ा रहा या बैठा रहा तो जो है वो भी हाथ से रेत की तरह फिसल जाएगा। उसी प्रकार से पूत कपूत तो का धन संचय, जितना भी आप जोड़ रहे हैं अपने बल बच्चों के लिए या उस एक बच्चे के लिए कि हम अपने बच्चे के लिए ये कर दें वो कर दें, लेकिन यदि वो कपूत हुआ, यदि उसकी बुद्धि कुबुद्धि में परिवर्तित हो गई तो वो बैठकर खाता रहेगा और एक दिन वो इतना सारा धन भी शून्य परिवर्तित हो जाएगा। अर्थात सब कुछ हमारे हाथ में है। हम अपनी लकीरों को आधार मानकर ही अपने जीवन का यापन नहीं कर सकते हैं कि हाथ की लकीरों में जो होगा, जो किस्मत में होगा वही होगा, हम क्या कर सकते हैं। नो, किस्मत तो उनकी भी होती है जिनके हाथ ही नहीं होते, वो भी किस्मत और इतिहास रच जाते हैं। ठीक है, तो अब पता चला बेटा कि किस तरह से हम सभ्यता और संस्कृति को जाना आपने, कि सभ्य किसको कहा है, संस्कृत किसको कहा है। ठीक है, संस्कृत व्यक्ति नई नई खोजें करता है और सभ्य व्यक्ति उन खोजों के आधार पर नया नया विकास करते रहते हैं। ठीक है, अब आता है न्यूटन, नाम सुना ही होगा आपने, ग्रेविटेशनल फोर्स, गुरुत्वाकर्षण बल। ठीक है, न्यूटन अपने गुरुत्वाकर्षण के सिद्धांत के आगे कुछ ना कुछ कुछ ना जान सका, परंतु फिर भी संस्कृत कहलाया, जबकि इस सिद्धांत से अन्य ऐसे तथ्यों को जिन्हें न्यूटन नहीं जानता था जोड़ने वाले लोग सभ्यता में आते हैं। न्यूटन ने आविष्कार किया ग्रेविटेशनल फोर्स का, पता है ना आपको, ग्रेविटेशनल या गुरुत्वाकर्षण बल का, किस तरह से एक एप्पल गिरा और वो देख रहा था, उसने देखा कि अच्छा क्यों गिरा, उसी में उसको ग्रेविटेशनल फोर्स इन्वेंशन किया उसने, तो वो क्या कहलाया, एक संस्कृत कहलाया। और अब उसी को आधार मानकर बहुत सारे आ, लोगों ने उसको आगे बढ़ाया और बहुत सारे और भी आविष्कार किए, उनको और विकसित किया, तो वो सभ्यता के अंतर्गत आ गए। हम्म लेखक के अनुसार भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु खोजे सुई धागे और आग के आविष्कार करते तथ्य संस्कृत होने या बनने के आधार नहीं बनते हैं, बल्कि मनुष्य में सदा बसने वाली सहज चेतना, चेतना मीन्स बुद्धि, इसकी उत्पत्ति या बनने का कारण बनती है। बहुत बड़ी बात की है लेखक ने। क्या बात की है बेटा, ध्यान से सुनिए एक बार और। लेखक के अनुसार भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु खोजे सुई धागे आग के आविष्कार को संस्कृत होने या आधार बन, नहीं बनते हैं। मतलब यदि किसी को कोई आवश्यकता है और किसी ने कुछ अपने लिए ही सिर्फ कुछ आविष्कार कर दिया या खोज कर दी, तो उसको हम नहीं कहेंगे कि वो संस्कृत है। जब तक कि वो दूसरों के हित या सबकी भलाई के लिए उपयोग में नहीं लाए जाते तब तक उनको संस्कृत नहीं कहा जा सकता, ठीक है। बल्कि मनुष्य में सदा बसने वाली सहज चेतना, मतलब बुद्धि से, एक बुद्धि, एक योग्य किसको कहा जाता है? जो अपने साथ साथ दूसरों की भलाई के बारे में भी सोचे, अर्थात निस्वार्थ भाव से अपने कर्म को करता चले, ठीक है। कर्म करते हुए यहाँ कहीं जहां कहीं उसकी आवश्यकता पड़े और उसको लगे कि हाँ मैं यहाँ अपने आप की, अपने आप का योगदान दे सकता हूं और वो वहां तत्पर रहे, तब वो व्यक्ति सभ्य कहलाएगा ना। पता चला हमारे पास हुनर तो है लेकिन हम अपना हुनर किसी को देना ही नहीं चाहते हैं क्योंकि वो हमारे पास है, कोई दूसरा ना सीख ले। ये मानसिकता, यदि ये विचारधारा है तो हम सभ्य नहीं कहलाएंगे। विकास अर्थात सबका भला, ओके। बल्कि मनुष्य में सदा बसने वाली सहज चेतना भी इसकी उत्पत्ति या बनने का कारण बनती है। इस सहज चेतना का प्रेरक अंश हमें अपने मनीषियों से भी मिला है। चेतना, बुद्धि, मनीषी अर्थात जो ज्ञानी थे, मनीष ज्ञानी जो बुद्धिमता से अपना कार्य करते थे, ठीक है, उनसे भी हमें इनका ज्ञान मिला है। मुंह के कौर का दूसरे के मुंह में डाला जाना और रोगी बच्चे को रात भर गोदी में लेकर माता का बैठे रहना इसी चेतना से प्रेरित है। एक मां अपनी रातों की नींद दे देती है एक बच्चे के लिए, है ना, है ना। और किस तरह से इसी चेतना से प्रेरित होता है। ढाई हजार वर्ष पूर्व बुद्ध, बुद्ध महात्मा बुद्ध का नाम भी यहाँ पर आया है कि यहाँ पर आप देखिए कि मुंह के कौर का दूसरे के मुंह में डाला जाना, एक अपने पुत्र के लिए, अपने बेटे के लिए, अपनी संतान के लिए एक माँ ही है जो स्वयं भूखी रहकर अपने बेटे के मुंह में निवाला देती है। एक माँ ही है जो रात रात भर जाग कर अपने बेटे को चैन से सुलाती है। एक माँ ही है जो अपने बेटे की सुख के लिए स्वयं यदि दुख भी सह ले तो भी उसको कोई दुख नहीं होता, उसको खुशी होती है। क्यों? क्योंकि उसकी संतान सुखी है।
ठीक है, तो यहाँ पर वही क्या कह रहे हैं उसको ही कि ये सब जो बातें हैं वो उसी चेतना, उसी बुद्धि का ही तो उदाहरण है कि हम सिर्फ ना केवल अपने बारे में ही सोचें, बल्कि हम अपने साथ साथ जो हमारे आसपास है या जितना हम कर सकते हैं उतना यदि कर पा रहे हैं, तब हम उस कैटेगरी में शामिल होंगे, तब हम उस श्रेणी में शामिल होंगे जिसको संस्कृति या सभ्यता कहा जाता है। ओके, देखिए, ढाई हजार वर्ष पूर्व बुद्ध का मनुष्य को तृष्णा से मुक्ति के लिए उपायों को खोजने में गृह त्याग कर कठोर तपस्या करना, कार्ल मार्क्स का मजदूरों के सुखद जीवन के सपने देखने के लिए अपने जीवन को दुखपूर्ण बिता देना और लेनिन का मुश्किल से मिले डबल रोटी के टुकड़ों को दूसरों को खिला देना इस चेतना से प्रेरित हो संस्कृत बनने में उदाहरण हैं, बनने के उदाहरण हैं। देखिए, माँ तो माँ होती है, माँ का स्थान परमात्मा स्वयं नहीं ले सकते, इसलिए वे हमेशा कहते हैं कि जहां मैं नहीं पहुंच पाया वहां माँ को पहुंचा दिया। बात आती है महात्मा बुद्ध की, साथ ही साथ आती है समाज सुधारक कार्ल मार्क्स की, और साथ ही साथ एक और नाम आता है लेनिन का। महात्मा बुद्ध, यस, यदि मैं सही हूं तो यहाँ पर महात्मा बुद्ध का जन्म जहां हुआ था वे बहुत बड़े अच्छे राजा थे, संपन्न व्यक्ति थे जहां पर उनका जन्म हुआ था। ठीक है, तो उनके पिता का ये मानना था कि जो दुख दर्द या कष्ट दुनिया सह रही है, मैं अपने बेटे को इस दुख दर्द से दूर रखूंगा, मैं अपने पुत्र पर दुखों की साया तक नहीं आने दूंगा, दुखों की छाया तक नहीं आने दूंगा, और बड़ी बड़ी ऊंची दीवारें बनवाकर हर एक सुख सुविधा उन पुत्र के पूरा, मतलब जहां वे रहे राजकुमार, वहां उन्होंने सारी सुख सुविधाओं का बंदोबस्त करवा दिया। धीरे धीरे वे बड़े होते गए। ये कहानी महात्मा बुद्ध की ही है संभवतः, ठीक है। तो यहाँ पर उन्होंने जब वो बड़े हुए और उनको लगा कि मुझे थोड़ा तो देखूं आखिर बाहर क्या है, और जबकि उनके पिता नहीं चाहते थे कि बाहर की दुनिया से ये रूबरू हो या बाहर की दुनिया में जो दुख दर्द है मैं बिल्कुल अपने बेटे को दुखी नहीं देखना चाहता, तो उनके पिता ने हर सुख सुविधा वहां पर उपलब्ध करा दी। लेकिन एक बार की बात है कि महात्मा बुद्ध, ठीक है, वो बालक, वो राजकुमार, उसने सोचा कि जरा मैं बाहर जाकर तो देखूं। अब जैसे ही वो बाहर गया तो उसने देखा कि दुख, भुखमरी, भूख, प्यास, आंसू, कलह, पीड़ा चारों तरफ दुनिया में व्याप्त है। उनको देखकर वो एकदम किंग कर्तव्य विमूढ़ हो गए, असमंजस में आ गए, कंफ्यूज्ड हो गए कि ये क्या है, और मैं जो जीवन अपने महल के अंदर जी रहा था, क्या इसी तरह का जीवन सभी नहीं जीते हैं? सोच में पड़ गए कि क्या ये सच है या मैं जो अभी तक जी रहा था वो सच है।
इस सोच विचार में उन्होंने अपने घर का ही त्याग कर दिया और निकल गए। घर का त्याग करके वो निकल गए इस प्रण के साथ, इस दृढ़ निश्चय के साथ कि मैं दुनिया में से दुख दर्द को मिटा दूंगा। बेटा, एक राजकुमार जिसके पास हर एक सुख सुविधाएं थी, जिसके पिता की ये बिल्कुल इच्छा नहीं थी कि बेटा, इसके पिता बिल्कुल नहीं चाहते थे कि बेटा को कभी किसी दुख का आभास हो, परंतु उस बेटे को देखिए, उस महान आत्मा को देखिए कि उसने जैसे तैसे निकलकर बाहर देखा तो वो चाहता तो चुपचाप से अंदर आ भी सकता था कि अरे ऐसी है दुनिया, मुझे नहीं देखना इस दुनिया को, और चुपचाप अपने महल में वापस चला जाता। लेकिन उन्होंने ऐसा ना करके क्या किया, अपने राजपाट और जो भी सुख सुविधाएं थी उनका त्याग करके बाहर चले गए, निकल गए इस खोज में और इस समस्या का समाधान करने में कि ये आखिर क्या है। यदि व्यक्ति, बच्चे, बूढ़े, युवा इस तरह से दुख दर्द से करा रहे हैं तो मुझे क्या अधिकार बनता है कि मैं वहां पर अपने महल के अंदर सारी सुख सुविधाएं भोगूं। यहां पर लिखा है, देखिए फिर से मैं बता देती हूं कि मुंह के कौर का दूसरे के मुंह में डाला जाना, ये तो मां की परिचय है, मां तो मां होती है। लेकिन फिर क्या दिया है, ढाई हजार वर्ष पूर्व बुद्ध का मनुष्य को तृष्णा से मुक्ति के लिए उपायों को खोजना, गृह त्याग करके कठोर तपस्या करना। उन्होंने अपने घर को त्याग दिया और साथ ही साथ कठोर तपस्या की, और तपस्या करने के साथ ही एक एकाग्रचित, ऐसा नहीं है कि तपस्या करने से प्रभु ही प्राप्त हो जाते हैं हमें, लेकिन हम ध्यान का केंद्रण समझ जाते हैं और हमारी जो आत्मा है परमात्मा से कनेक्टेड हो जाती है, और वो हम अनुभव भी नहीं कर सकते क्योंकि हम तो तपस्वी नहीं है ना। लेकिन इतना पढ़कर जान अवश्य सकते हैं कि उन्होंने कितना सारा त्याग करके लोगों के जीवन में सुख लाने का प्रयास किया, साथ ही साथ लोगों की पीड़ा हरने का भी प्रयास किया। साथ ही साथ कार्ल मार्क्स मजदूर के सुखद जीवन के सपने देखने के लिए, कार्ल मार्क्स समाज सुधारक, इतिहास में अवश्य पढ़ा होगा आपने इनका नाम, तो उन्होंने भी मजदूर के सुखद जीवन का बीड़ा उठा लिया है ना, और अपने जीवन को दुखपूर्ण बिता देना, और लेनिन का मुश्किल से मेरे डबल रोटी के टुकड़ों को दूसरों को खिला देना। लेनिन की बात आती है यहाँ पर कि मुश्किल से एक बार उनको डबल रोटी का टुकड़ा मिला था और बहुत भूखे थे, और इतने में कोई भिखारी या कोई भूखा आया, अब कोई बहुत भूखा क्या किसी दूसरे भूखे को देगा, लेकिन उन्होंने ऐसा किया। तो ये किसका परिचायक है? चेतना का, बुद्धि का, संस्कृति का, सभ्यता का। बेटा पढ़ लिख कर ऊंची कुर्सी हासिल कर लेना या ऊंचे ऊंचे पद पर पहुंच जाना ही हमें संस्कृत नहीं बनाता है। जब तक हमारे मन में दया, करुणा, परोपकार जैसी भावना उत्पन्न नहीं होती, हमें कोई अधिकार नहीं है कि हम संस्कृत कहलाएं या हमारा कोई आदर सम्मान करे। ठीक है, लेखक के अनुसार खाने पीने, पहनने ओढ़ने के तरीके, आवागमन के साधन, यहां तक कि परस्पर मर कटने के तरीके भी संस्कृति का ही परिणाम, सभ्यता के उदाहरण है। बिल्कुल, कब क्या आविष्कार हुए, किस तरह से उसको आगे ले जाया जा रहा है, ना केवल सुखद अपितु दुखद घटनाएं भी जुड़ी हैं इससे, संस्कृति और सभ्यता से।
संस्कृति बुद्धि और विवेक से बना एक ऐसा नया तथ्य है। ध्यान से सुनिएगा बेटा, संस्कृति क्या है? संस्कृति बुद्धि और विवेक से बना एक ऐसा नया तथ्य है जिसकी कभी दल बांधकर रक्षा करने की जरूरत नहीं पड़ती, है ना। संस्कृति की रक्षा के लिए पहरेदार बिठाने की आवश्यकता नहीं पड़ती। संस्कृति का कल्याणकारी अंश अकल्याणकारी की तुलना में सदा श्रेष्ठ और स्थायी होता है। समझ में आया कि शक्तियां नकारात्मक कितनी भी हों, लेकिन विजय हमेशा सकारात्मक की ही होती है, है ना। ओके, इसी अर्थ में आ, यह अविभाजित अर्थात अखंड भी है। क्या संस्कृति और सभ्यता है तो दो अलग-अलग शब्द, लेकिन इनको अखंड भी कहा है, इनको खंडन नहीं किया जा सकता, इनको अलग-अलग नहीं किया जा सकता, क्योंकि कहीं ना कहीं एक दूसरे पर अन्योन्याश्रित हैं, अर्थात इंटरडिपेंडेंट हैं। क्लियर हुआ कि नहीं बेटा, बताइए। संस्कृति क्या है समझ आया? सभ्यता किसे कहते हैं समझ आया? हम्म, ओके, आशा करती हूं आपको अच्छे से समझ में आ चुका होगा जो हमारी सोच थी कि संस्कृति अर्थात कल्चर, रीति रिवाज, बहुत सारी परंपराएं जो चली आ रही हैं, है ना, वो होंगी शायद। या सभ्यता, व्यक्ति आराम से अपना जीवन व्यतीत करता है, विनम्र भाव मन में रखता है, उसको हम सभ्य व्यक्ति कहते हैं। लेकिन आज इस पाठ पढ़ने के बाद, लेखक भदंत आनंद कौसल्यायन जी के कथन के बाद हमें क्या पता चला कि संस्कृति अर्थात कोई नया आविष्कार, ठीक है, किसी नई चीज की खोज, किसी नई तथ्य की जानकारी संस्कृति के अंतर्गत रखी गई है। साथ साथ उस संस्कृति को आगे बढ़ाना और नई पीढ़ी को सौंपना और नई पीढ़ी के द्वारा उसको और अधिक विकसित करना ही सभ्यता है। यहां पर उन्होंने लास्ट में, अंतिम पैराग्राफ में आपने ध्यान दिया होगा कि जो कल्याणकारी और अकल्याणकारी शब्दों का उन्होंने प्रयोग किया है कि अकल्याणकारी कितने भी हों, लेकिन हमेशा जो होते हैं उनकी पूछ या उनका महत्व किसका होता है, जो कल्याणकारी है। व्यक्ति कितना भी सर्वशक्तिमान क्यों ना बन जाए, कितना भी अपने आप को राजा और महान या खतरनाक क्यों ना समझने लगे, लेकिन हार तो उसकी होती है। यदि नकारात्मकता मस्तिष्क में है, यदि यहां पर छल कपट द्वेष जैसे भाव हैं, तो परास्त तो होना पड़ेगा। हाँ, कुछ पल, कुछ समय, कुछ वर्षों तक राज कर सकते हैं, लेकिन विजय हमेशा सत्य की होती है, निस्वार्थ भावना की होती है, सच्ची भावना की होती है, ईमानदारी की होती है। तो मनुष्य को मनुष्यता रखना अनिवार्य है।
मानव हैं तो मानव मूल्यों का हमारी आत्मा में निवास होना अनिवार्य है। इन बातों को हमेशा याद रखिएगा, ना केवल ये आपको दसवीं में ही काम आएंगी, बल्कि आपको अपने जीवन में, संपूर्ण जीवन में यदि आपने इन बातों का अनुसरण किया तो आप पल पल पर इन बातों को अपने आप में देखेंगे, अपने आप में पाएंगे और याद करेंगे कि हाँ, हमने मैग्नेट ब्रेन्स पर हिंदी के पीरियड के दौरान या हिंदी वीडियो के दौरान ये बातें सुनी थी। ओके, हिंदी वीडियो पर कैसे जाएंगे, प्रश्न है आपका, बता देती हूँ बेटा। आप डायरेक्टली हिंदी वीडियो देख सकते हैं। हिंदी से संबंधित चाहे आप काव्य खंड में जाना चाहें, चाहे गद्य खंड में जाना चाहते हैं, या किसी भी कविता का आप डायरेक्टली वीडियो देख सकते हैं। कैसे? बहुत टाइम लगता है, क्यों? स्क्रॉल करते रहना पड़ता है, तब भी लाली मैडम नहीं दिखाई देती। <laughs> रुकिए बताती हूँ। सबसे पहले हम जो भी सर्च करते हैं वो कहाँ करते हैं? गूगल पर करते हैं या क्रोम पर करते हैं। ओके, जैसे ही हमने गूगल पर टाइप किया magnet brains, magnet brains type करते ही आपके सामने स्क्रीन पर आ जाएंगे कुछ ऑप्शंस। क्या क्या ऑप्शंस आ जाएंगे आपके क्लास 10 से रिलेटेड? क्या आप सीबीएसई इंग्लिश मीडियम के वीडियोस देखना चाहते हैं, या आप cbse Hindi medium के वीडियोस देखना चाहते हैं, या आप स्पोकन इंग्लिश के वीडियोस देखना चाहते हैं, जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, बहुत अच्छे वक्ता बनना चाहते हैं, या आप प्रतियोगी एनटीएससी परीक्षा से संबंधित जानकारी चाहते हैं, या आप ओलंपियाड जो कि हर एक विषय का होता है उससे संबंधित जानकारी चाहते हैं, या आप यूपी बोर्ड संबंधी जानकारी भी चाहते हैं। क्या चाहिए आपको? ये ये कितना चाहिए? सब कुछ एक ही प्लेटफॉर्म पर, वो भी एकदम फ्री। ओके, आपने कहा हमें cbse Hindi medium के कोर्स से संबंधित जानकारी चाहिए। ओके, तो सीबीएसई कोर्स से संबंधित जानकारी के लिए just click on it. CBSE Hindi medium पर जैसे ही हमने क्लिक किया, cbse Hindi medium के जो भी आपके विषय हैं आपकी स्क्रीन पर, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, गणित, अंग्रेजी, हिंदी, सामाजिक विज्ञान, क्या जानना है आपको? हिंदी। अच्छा, हिंदी की बात कर रहे हैं, आइए हिंदी पर चलते हैं। तो हिंदी से संबंधित जानकारी के लिए आपको जहां हिंदी लिखा है क्लास 10 कक्षा 10वीं हिंदी, क्लिक कर दीजिए। क्लिक करेंगे जैसे ही आ जाएगा आपकी स्क्रीन पर। हिंदी से रिलेटेड जानना क्या है बेटा आपको? पाठ्यक्रम जानना है या किसी पाठ की जानकारी चाहिए या प्रश्न अभ्यास करना है या फिर बहुविकल्पीय प्रश्न, क्या जानना चाहते हैं? अच्छा अच्छा, क्या बात है भाई, स्मार्ट बच्चे हैं, सबसे पहले पाठ्यक्रम ही जानेंगे मैडम, आपने कहा, मैंने सुना। आइए पाठ्यक्रम जानने के लिए सबसे पहले हमने क्लिक किया पाठ्यक्रम पर। जैसे ही हमने क्लिक किया, यस, टन टन, क्या आ गया? पाठ्यक्रम संबंधी वीडियो आपके सामने, आपके लिए, है ना। तो यहां पर आपको चार चार बुक दिख रही होंगी। मैडम ये क्या हम सबको चार बुक पढ़नी है? No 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 no, don't be confuse. आप यदि कोर्स ए पढ़ते हैं, आपके विद्यालय में कोर्स ए चलता है तो क्षितिज और कृतिका पढ़ेंगे। यदि आपके विद्यालय में कोर्स बी है तो आप स्पर्श और संचयन पाठ्य पुस्तक पढ़ेंगे।
और इस वीडियो में आपके कोर्स ए और कोर्स बी दोनों की संपूर्ण जानकारी दी है, ठीक है। हर एक पाठ की गद्य खंड का हो, चाहे काव्य खंड का हो या कृतिका या संचयन पाठ्य पुस्तक जो पूरक पाठ्य पुस्तक है, सब कुछ एकदम पूर्ण जानकारी, विस्तृत जानकारी। यदि आप ये वीडियो देख लेंगे तो आप स्मार्ट हो जाएंगे। आपको साल भर तक पाठ्यक्रम से संबंधित कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ये वादा है मेरा आपसे। यस, और हम जो कहते हैं वो करते हैं, ठीक है। तो यदि आप ये वीडियो देख लेंगे तो आप पाठ्यक्रम से संबंधित एकदम निश्चिंत हो जाएंगे। जब आपने देख ही लिया है या आप देखना ही चाहते हैं तो अपने फ्रेंड्स को भी बता दीजिए, कहिए आइए आइए Magnet Brains पर जाओ, देखो वहां पर कितने अच्छे अच्छे वीडियोस हैं। ये कहिए तो, ताकि आप जितना अच्छा लाभ उठा पा रहे हैं आपके मित्र भी लाभ ले सकें। इसके लिए करना क्या होगा, चैनल को लाइक करना होगा, सब्सक्राइब करना होगा, अधिक से अधिक शेयर करना होगा। ये शेयर करना, लाइक करना या सब्सक्राइब करना मैं क्यों कह रही हूं, आपकी भलाई के लिए, आपके लिए बेटा, क्योंकि इसमें आपको कोई पैसे नहीं देना है, कभी आपको पेड सब्सक्रिप्शन के लिए नहीं कहा जाएगा, एकदम फ्री, 100% फ्री है एजुकेशन Magnet Brains पर। कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की शिक्षा फ्री है बेटा, हमेशा के लिए। आपको इन फ्यूचर कभी हम आपसे नहीं कहेंगे, कभी हम आपसे ये नहीं बोलेंगे कि बस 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 बहुत देख लिए, अब थोड़ा तो पैसा दे दो ना, इतना तो आपको देना ही होगा होगा और कुछ एक फॉर्म दे दिया आपके सामने कि जस्ट फिल ऑन और सेंड मनी, ये ये ये, कभी नहीं, नेवर, नो, है ना? मानते हैं ना आप? यस यस यस, अब तो कह रहे हैं हाँ मैडम जानते भी हैं मानते भी हैं, <laughs> बहुत सही। तो अब हमें सिर्फ करना क्या है बेटा, आपको सिर्फ और सिर्फ करना है चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा, भूलिएगा नहीं, और साथ ही साथ अधिक से अधिक अपने फ्रेंड्स में, अपने जो भी पहचान वाले हैं, नोन पर्सन है, परिचित हैं, अपने सबको सबको शेयर कीजिए ताकि वे भी आपकी तरह लाभ उठा सकें। हर एक विषय की संपूर्ण जानकारी, चाहे हिंदी मीडियम हो, अंग्रेजी मीडियम हो, हर एक प्रतियोगी परीक्षा भी शामिल है, साथ ही साथ स्पोकन इंग्लिश भी। तो बने रहिए Magnet Brains पर, मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए बाय बाय, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।